हाई गाईज गुद्मोर्णिंग वेलकम टू बैक माई यूटू चैनल देख सकते हूँ आप लोग सुभा का लंच बन रहे हैं ये आलो आला पूरी देखे ये आलो बाला पूरी बन वेगी है सुभा का लंच बनाने में बड़ा सोचना पड़ा है वोगो टैल समयते हैं क्या बन रहे हैं और फटा फट बन दी जाए है आई तुमाश अरे इतना सारा पूरी मैंने बेल के रख लिया है फिर मैं धीरी जेगर के इसे तलूँगी क्योंकि हर जल्दी जल्दी मैंने इसे होता नहीं है इतना है और मेरे हथ बेन लेकी तो आटा काई करें कि रही बना रहे इतना है सुबा का लंच बन रही है देखे एक बन गई है दूसरी तल रही है और इतनी बच्ची तो आप देख सकते हो लंच बन के इसलिए इसलिए मैं फटा फट नवच पैक कर रही हूं और साथ साथ वीडियो भी बना देऊ पूरा वेडियो इसलिए इंडालती हूं कि देखते देखते भी बोरिंग हो जाते हो ना आप सब इसलिए थोड़ा वेडियो डाल देती हूं तो मैंने पूरी पैक कर देया अब दही डाल देऊ अब इसमें चीनी डाल देऊ चीनी डाल दो ना दई के साथ यह लोग दही के शाथी चीनी में जाते हैं अलग अलग नहीं लेके जाते हैं तो मैंने डाल दिया अब पातिदेख का नहाना पूजा यह सब हो गया है वह भी अभी पूजा पर से उठके अब रेडी हो रहे हैं निकलने के लिए और मैंने फाइनली लंच पैक कर दे और शारा गर का काम अभी परा है कुछ नहीं हुआ है कि शुआ को बहुत हरवारी रहती है आप लोग भी जानते हूँ सुआ के टाइम में तो सब के रूम में सब के अधर में ही होता है देखिए मैंने फिर लंच पैक किया है यह पूरी यह रही देख सकते हूँ और यह मेरे नास्ते के लिए है और देखिए कितना काम परा हुआ है शारा बरतन वेशिंग में परा हुआ है फिर रूम सही करना है तो चलिए बाई नेक्ष्ट व्लॉग में मिलेंगे